हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टो और यूटी टेनल सनेप इन्फो तो दोस्तों आप लोगे उरसे बहुत सार सवाल आ रहे थे डाउट आ रहे थे किसार हमारी ट्रेनिंग के लिए हम बहुत दिनों से वेट कर रहे हैं तो दोस्तों मैंने इसके उपर एक वीडियो बनाया था करना चाहिए तो फ़ानली दोस्तों मुझे भी यहां पर ट्रेंडिंग के लिए दो दिन पहले काल रिसीव हुआ क्योंकि मैंने भी यहां पर दिल्ली स्विट्टी के लिए कर रखा था आज से कुछ साल पहले तो मुझे भी हैं डेकिन चोटी सी मिस्टेक कर दी चोटी से गलती कर दी जिसकी विएसे मैं ट्रेनिंग परने से मना कर दिया गया तो दोस्तों अब लोग को उस कैसे आपको आपको पिपर बात करना है जब आपको एक बात करनी है तो अगर अगर आप इस चैनलम पना है ता प्लीस चैनल को सब्सक्राइब कीज़ें लिए बेल बढ़ रहे तो चलिए हम आपको बताता हुँ कि मुझे training के लिए क्यों मना कर दिया कहा है मैंने क्या जसके क्वेब्स से मुझे training पर आने समाना कर दिया गया तो दोस्टो जैसे कि अब को कि एहां पर च्रेणिंग को फोलो करते हुए करवाय जा रहा है तो मेरी चाहिए ट्रेणिग सेंटर थी राजा करणम आपिस मुझे कॉल आया मॉर्निंग में और यहां पर सीनेयर औफिस थे उन्होंने मेरे को बोला कि आपको ट्रेणिंग के लिए सौट लिए किया गया है आपकी ट्रेनिंग होने वाली है और आपको राजागाड रहना है और मैंने राजागाड़म डियम ऑफिस से कॉल किया है तो यह सारी बात है हुगा यह उसके बास उन्होंने पूछा कि आपकी वेक्सिनेशन हुई है कि नहीं अपने वेक्सिन के दोनों डोज पढ़ेगा ट्रेनिंग के लिए तो मैंने अभी पहले ही फर्स लगवाई है तो मैंने उन्हें साफसा बता दिया कि मैंने फर्स लोज अपनी दो वीक पहले लगवाई है और मुझे दो से तीन वहीना तक और बेट करना पड़ेगा सेकेंड डोज के लिए तब मैं आप वैक्सिनेशन के दोनों डोज लगवा रखे हैं और जब भी आपको कॉल आती है तो आपको उन्हें वताना है कि सर मैंने दोनों डोज लग चुके हैं और मैं फुली बैक्सिनेटेड हूं मैं ट्रेनिंग के लिए इलिजबल हूँ तो अगर आप यह चीज न बताएंगे त तो दोस्तों इस वीडियो के मादम साब को एक अपडेट देना था आई होप दोस्तों आपको वीडियो इन्फरमेटिव लगे होगी इसके लाव दोस्तों ट्रेनिंग्स लेटेड कोई सवाल है कोई डाउट अब कमेंट करके पूछ सकते हैं और हम मिलते हैं कैसे वीडियो